हेलो फ्रेंड्स, हम लोग ASSISTANT TEACHER जिसको बोला जाता है वर्ग दो, वर्ग दो के एसटी कैटेगरी के हम लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखेंगे कि क्या कट ऑफ हो सकता है। और ये ऑफिशियल डेटा है जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसके द्वारा जारी किया गया ऑफिशियल डेटा है, इससे आज हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो टोटल अगर मैं पोस्ट की बात करूं, शेड्यूल ट्राइब जो कैटेगरी है उस कैटेगरी में टोटल जो पोस्ट है ASSISTANT TEACHER के लिए तो वो है चार हजार दो सौ सात। ये टोटल पोस्ट हो गए। इसमें मुक्त भी है, एसटी मुक्त, प्लस इसके अलावा एसटी फीमेल, एसटी फीमेल की जो कैटेगरीज है वो भी इसमें ऐड है। अगर हम लोग यहाँ चलते हैं, यहाँ चले तो ये रहा एसटी कैटेगरी का जो आपको दिखाई दे रहा है, ये रहा अनुसूचित जनजाति, ये हो गया एसटी। यहाँ आपको दिखाई देगा मुक्त पद, मुक्त पद तीन सौ सत्रह जो कि कहाँ पर है, ई संवर्ग की मैं बात करूं, सबसे पहले ई संवर्ग, ई संवर्ग की मैं बात करूं तो यहाँ पर हम लोग देखें कि मुक्त में तीन सौ सत्रह है, ये ई संवर्ग हो गया। अब इसके अलावा अगर हम लोग देखें टी संवर्ग में, टी संवर्ग में जाके देखें हम लोग तो ये हो गया टी संवर्ग। तो टी संवर्ग के अनुसूचित जाति में मुक्त पद देखें हम लोग तो मुक्त पद की संख्या है दो हजार छह सौ पैंतालीस और फीमेल एक हजार एक सौ तेरह अलग से है, तो अभी फीमेल में छोड़ दे रहा हूँ, दो हजार छह सौ पैंतालीस को लेके चलते हैं, दो हजार छह सौ पैंतालीस इसको जोड़ लेते हैं तो ये हो जाएगा चार एक पाँच एक छः हो गया नौ और तो अराउंड टू नाइन सिक्स टू या एग्जैक्टली बोल सकते हैं टू नाइन सिक्स टू, मतलब उनतीस सौ बैसठ पोस्ट ये किसके लिए हो जाएगा, एसटी मुक्त के लिए। अभी ये फीमेल में इसमें ऐड ही नहीं किया हूँ, फीमेल के भी अगर हम लोग ऐड करें तो ये टोटल हो जाएगा, टोटल पोस्ट हो जाएगा चार हजार दो सौ सात, जो कि मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ। ये अराउंड तीन हजार इसको मान के चलो मोटा मोटा ये थ्री थाउजेंड के आसपास है एसटी के लिए। अब, अब हम लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ लेके चलते हैं कि कितने मार्क्स में हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन आप लोग जो पूछ रहे हो कि ये जो दिव्यांग है, दिव्यांग हेतु जो पद है उसमें कितना तक में चांसेस बन रहा है, ये दिव्यांग में आप लोग पूछ रहे हो ना। अगर दिव्यांग के लिए मैं ओबीसी के बारे में आज बात किया हूं, वैसे अगर ओबीसी में आपके मार्क्स पचास तक भी आ रहे हैं तो भी होने की चांसेस है, और एसटी एससी में अगर बिलो पचास और एसटी में तो तीस नंबर भी आ रहा है ना, अगर आप दिव्यांग कैटेगरी से आते हैं और तीस नंबर आ रहा है तो भी होने की काफी चांस है, तीस से नीचे में भी हो जाएगा। अभी देखते हैं, लास्ट में देखते हैं इसको, रुकिए जरा इसको अभी। और अभी मैं बात कर लेता हूँ टोटल दिव्यांग को छोड़ के सारे कैटेगरीज की मैं बात, एसटी में मुक्त पद की मैं बात कर लेता हूँ पहले।
चलिए अब देखिए ये जो हमारा लिस्ट है, ये हमारा लिस्ट हो गया, ऑफिशियल डेटा है। इसमें जो वन टू थ्री है, अगर हम लोग जनरल की बात करें तो जनरल में टोटल कितने हो जा रहे हैं, जनरल में टोटल है पाँच सात सौ बैसठ, सात सौ बैसठ पोस्ट जो है जनरल के लिए है, टोटल जनरल के लिए। तो ये जो तीन है रैंक वन टू, मतलब ये जो तीन है एसटी कैटेगरी में जो रैंक वन है, एसटी कैटेगरी में जो रैंक टू है और एसटी कैटेगरी में जो रैंक थ्री और फोर है, इनका तो मुक्त से भी हो जाएगा, इनका तो मुक्त से हो जाएगा, मुक्त मतलब यूआर से हो जाएगा, यूआर से हो जाएगा इनका। लेकिन ठीक है, छोड़ देते हैं अभी यूआर को, हम लोग जनरल एसटी कैटेगरीज में आके करते हैं। अगर आप देखो ये टोटल पोस्ट हो गया फीमेल के, मेल के लिए, या मुक्त बोल सकते हो, एसटी मुक्त। ये जो टोटल पोस्ट है ना दो हजार नौ सौ बैसठ, ये क्या है, एसटी मुक्त के लिए है, एसटी मुक्त। मैं फीमेल अभी ऐड नहीं किया हूँ। अब इसका तीन गुना अगर बुलाया जाए, बुलाया जा रहा है, अगर, अगर तीन गुना को बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तो कितना हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दो, तीन दूनी छः हो गया, सिक्स थ्री ज़ा एटीन एट विथ कैरी वन, नाइन थ्री ज़ा twenty seven and eight twenty eight, eight with carry two, तो सिक्स और टू एट, तो अराउंड आठ हज़ार आठ सौ छियासी, आठ हज़ार आठ सौ छियासी, इसको मोटा मोटा नौ हज़ार मान लो, नौ हज़ार तक के जिनका रैंक आ रहा है उनको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। ये मेल की बात हो रही है फिर से, don't be confuse here, ये मेल के, जिनका भी मेल एसटी मेल, जिनका कैटेगरी रैंक, कैटेगरी रैंक अराउंड नौ हज़ार आ रहा है, नौ हज़ार के आसपास है, तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा सकता है। यदि, यदि यहाँ पर कंडीशन है कि अगर तीन गुना रहा, ये तीन गुना मैंने ऐड किया है, तीन गुना, अगर तीन गुना रहा तो नौ हज़ार कैटेगरी रैंक। तो चलो देख लेते हैं कैटेगरी रैंक में नौ हज़ार कितने यहाँ से चालू हो रहा है। ये कैटेगरी का फर्स्ट रैंक है, ये सेकंड रैंक है, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। ओके, अब इसको देखते हैं सबसे पहले फट से नौ हज़ार रैंक तक चलने का प्रयास करते हैं हम लोग, ठीक है। नौ हज़ार रैंक तक चलते हैं क्योंकि नौ हज़ार तक वालों का मार्क्स देख लेते हैं, उसके आसपास वाले मार्क्स वाले भी डीवी के लिए रेडी नहीं है। ये कितना रैंक पहुंच गया अभी तो आठ सौ चालीस पहुंचे हैं, नौ हज़ार तक जाना है अपने को। तो ये सात हज़ार हो गया, ये दस हज़ार हो गया, थोड़ा ज़्यादा हो गया, थोड़ा एक सेकेंड। तो ये हम पहुंच गए नौ हज़ार, ये रहा नाइन थाउजेंड। अब आप लोग मार्क्स देखोगे तो अड़तीस नंबर आ रहा है, ठीक है। अगर तीन गुना को देखा जाए, तीन गुना, अगर मैं तीन गुना थ्री टाइम्स की बात करूं तो जिनका भी मार्क्स अड़तीस के आसपास आ रहा है उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा सकता है। और ओवरऑल रैंक जिनका आ रहा है देख सकते हैं सात सत्तर हजार एक सौ संतानवे, ओवरऑल रैंक कितना है सत्तर हजार एक सौ संतानवे।
इसको थोड़ा और जूम कर लेते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है नाइन थाउज़ेंड रैंक हम लोग तीन गुना करें हैं ना, ये तीन गुना करे थे, ठीक। तो मुझे लगता है तीन गुना या दो गुना का भी बुलाया जाए तो दो गुना भी मैं ऐड कर दूं तो दो हज़ार नौ सौ पैंसठ में मैं दो गुना कर देता हूं आपके लिए। दो हज़ार दो हज़ार नौ सौ बैसठ में मैं दो गुना कर देता हूँ फट से, तो टू टू ज़ा फोर हो गया, ट्वेल्व विथ कैरी वन, अट्ठारह और एक उन्नीस, दो चार एक पाँच, तो पाँच हज़ार नौ सौ चौबीस तक का अगर दो गुना को बुलाया जाए, जनरली तीन गुना को बुलाया जाता है, हम लोग एक, एक मोटा आइडिया भी लगा लेते हैं कि अगर तीन दो गुना को बुलाया जाए तब के केस में कितना जा रहा है ये, तब के केस में जा रहा है पाँच हज़ार नौ सौ चौबीस, मतलब नियरली छः हज़ार, इसको नियरली छः हज़ार मान लो क्योंकि जनरल का, का भी तो ऐड होगा छः हज़ार। तो छः हज़ार रैंक तक का चलते हैं एक बार, इसको भी एक बार देख ही लेते हैं। वैसे ये अड़तीस नंबर आप मार्क करके रख लो, अड़तीस नंबर मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पर ऊपर में कहीं पर अड़तीस नंबर यहाँ लिख दे रहा हूँ, थर्टी एट मार्क्स कितने में दो, अगर तीन गुना बुलाया गया, तीन गुना में थ्री टाइम्स अगर बुला रहे हैं तो अड़तीस मार्क्स में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए बुलाया जाएगा। और देखिए यहाँ पर जो बीच में कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे ना जिनके पास टेट वगैरह नहीं होगा, टेट नहीं होगा, किसी के पास बीएड या डीएड या डीएलएड, इनमें से कोई नहीं होगा। कोई एक चाहिए, या तो बीएड होना चाहिए, या तो डीएड होना चाहिए, या तो डीएलएड होना चाहिए, इनमें से कुछ नहीं होगा, या टेट का पेपर वन नहीं होगा। सो इस तरह से बहुत सारी चीजें ऐसे हैं, तो आपको हो सकता है नौ हज़ार की जगह और भी बुलाया जाए, लेकिन पहले अपन छह हज़ार का देख लेते हैं। सबसे पहले वापस आते हैं, अगर हम लोग बात करें दो गुना, तो दो गुना में अराउंड छह हज़ार चलते हैं, ठीक, छह हज़ार चलने का प्रयास करते हैं पहले तो। ये चार हज़ार पहुंच गए, ये हो गया छह हज़ार, ये हो गया छह हज़ार। ओवरऑल रैंक पचपन हज़ार दो सौ इक्कीस के आसपास और बयालीस मार्क्स, जिनका भी बयालीस मार्क्स आ रहा है, बयालीस मार्क्स, बयालीस मार्क्स, इसको और कम कर दो, चालीस कर दो, चालीस कर दो इसको सीधे, चालीस मार्क्स। यहाँ अड़तीस के आसपास था, यहाँ अड़तीस मैंने बोला है, वही अड़तीस से चालीस थोड़ा रेंज तो लेना पड़ेगा ना, अड़तीस से चालीस सीधे से लिख दो, अड़तीस से चालीस मेल, अड़तीस से चालीस male ST male, schedule tribe के मेल जो हैं अड़तीस से चालीस के बीच, उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल आएगा। डेफिनेटली रेडी रखिए अपने सारे डॉक्यूमेंट्स। ट्वेल्थ मांगा गया है, ट्वेल्थ के साथ साथ आपके पास बीएड या डीएड या डीएलएड, डीएलएड इनमें से कुछ होना चाहिए, कोई एक होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास टेट, चाहे वो सी टेट हो चाहे वो सी जी टेट हो, इसके अलावा कोई दूसरा टेट नहीं, दूसरे राज्य का टेट नहीं चलेगा। सी जी टेट, इसका पेपर वन होना चाहिए, ये आपके पास एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये होने चाहिए और आपका मार्क्स इस रेंज में आ जा रहा है। अड़तीस से नीचे वाले, अब फीमेल में चलते हैं, अब फीमेल की बात कर लेते हैं। फीमेल की बात कर लूँ, एसटी मेल का तो हो गया अड़तीस से चालीस के बीच था, अड़तीस से चालीस के बीच है ना, तो फीमेल में पाँच नंबर और घटा दो, फीमेल में आप पाँच नंबर घटा दो तो अराउंड हो जाएगा बत्तीस के आसपास, बत्तीस तैंतीस। अगर तैंतीस से पैंतीस के बीच में है आपका मार्क्स आ जा रहा है और आपके पास ये सारी चीजें हैं, पहला वही ट्वेल्थ पास, सेकंड बीएड हो, बीएड नहीं है तो डीएड हो, और डीएड भी नहीं है तो डीएलएड हो, इन तीनों में से कोई हो, इन तीनों में से कोई हो, और तीसरे नंबर टेट का पेपर वन हो। तो अगर आपका इस रेंज में मार्क्स आ रहा है ना तैंतीस से पैंतीस के बीच में, तो हो जाएगा। ठीक, अब मैं बात कर लेता हूं दिव्यांग की। अगर एसटी दिव्यांग है, एसटी दिव्यांग है और उनका मार्क्स जो है, उनका जो मार्क्स है अराउंड, अब तैंतीस नंबर तो अड़तीस नंबर तो मेल का जा रहा है, नॉर्मल मेल का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अगर आपका बीस नंबर भी है, बीस मार्क्स भी है, बीस मार्क्स भी है और आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, पहला ट्वेल्थ पास, दूसरा बीएड, वही बीएड होना चाहिए, या फिर डीएड या फिर डीएलएड, इनमें से कोई है, या एंड तीसरे नंबर का टेट का पेपर वन, पेपर वन। तो अगर बीस नंबर से कम भी आ रहा है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया डेफिनेटली जाएगा आपको। तो ये कुछ कंडीशंस हैं एसटी के लिए। ठीक है, अभी हम लोग बात केवल एसटी के लिए किए हैं। अगर अभी भी किसी को डाउट है तो कमेंट करना, समय मिलता है तो मैं रिप्लाई करूंगा। एक बार फट से रिवीजन कर लेते हैं, रिवीजन क्या है वापस से देख लेते हैं। और वापस से देखने में ये समझ में आया कि अगर, अगर जिनका भी अगर तीन गुना की बात करें, तीन गुना की बात करें तो अगर अड़तीस मार्क्स के आसपास आपका है तो एसटी मुक्त से आपको कॉल आ सकता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। फीमेल में पांच नंबर और कम कर दो तो तैंतीस के आसपास। अगर दो गुना के लिए बुलाया गया, दो गुना बुलाया जाता है तो चालीस मार्क्स तक, चालीस मार्क्स तक, लेकिन उसके लिए भी कंडीशन ये है कि आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ट्वेल्थ, बीएड, डीएड या डीएलएड, सी टेट या सीजी टेट का पेपर वन। ओके, फीमेल में तैंतीस से पैंतीस के बीच में ये सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। दिव्यांग के लिए अगर बीस मार्क्स के साथ आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं और दिव्यांग का सर्टिफिकेट है वैलिड वाला, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल आ सकता है, इवन सिलेक्शन भी हो सकता है। ठीक, तो ये एसटी कैटेगरी का हो गया ASSISTANT TEACHER का। टोटल कितने कैंडिडेट्स इस एग्जाम में पार्टिसिपेट किए थे देखें हम लोग, तो टोटल है एक सेकेंड, टोटल देखोगे तो 34,306 शेड्यूल्ड ट्राइब के स्टूडेंट्स थे, एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट थे, जिन कई लास्ट वाले का मार्क्स तो माइनस ट्वेंटी है, ठीक, कोई चांस नहीं है। ओवरऑल रैंक देखोगे तो 14 कितना है, 1,46,000 है ओवरऑल रैंक, तो इसका कोई चांस नहीं, नेगेटिव वाला को कोई चांस नहीं है, बिल्कुल बता दूं मैं इस बार। लास्ट टाइम तो हो गया था 2017 में, 2017 में मेरे को याद है, 2017 में जब मैं गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो नेगेटिव मार्किंग वालों का भी हुआ था। सो, अभी छोड़ दीजिए, अभी इस, इसमें होप नहीं रखना है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, जो भी डाउट है आप लोग छोड़ देना कमेंट में, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर।